कोशिश करता हूँ हमेशा जब रोज़ाना की बुनियाद पे जब भी मैं सामने आता हूँ अपने जज्बात को कंट्रोल करने की कोशिश करता हूँ और मैं सलीके से बोलने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि अक्सर मेरे नीचे कमेंट आते हैं, वली भाई आपकी वीडियोस बहुत अच्छी है मगर आप प्लीज़ अपना लहजा थोड़ा सा कंट्रोल करें, आप गालियाँ ज़्यादा देते हैं, कभी क्या बोलते हैं। मेरा खून खोलता है जब मैं हालात देखता हूँ और आवाम की तकलीफ़ देखता हूँ कि ये पिछले जितना रोज़ का मैं मंजन बेचा जाता है और रोज़ाना हालात दिखाए जाते हैं। मैं अक्सर कोशिश करता हूँ कुछ अच्छा पॉजिटिव मिले मैं उसके बारे में वीडियो बना सकूँ और अच्छे हालात मुझे सामने आ जाए। रोज़ाना टिकटॉक पे वीडियोस देखता हूँ, आवाम बिलबिला रही होती है, रो रही होती है, बिल के लिए अपने बेगमात की चीज़ें बेच रही होती है, कभी क्या तकलीफ होती है, घर के राशन के लिए लोगों ने स्कूलों से बच्चों को बाहर निकाल दिया है, कभी कोई कहता है मैं अपने बच्चों को बेचने जा रहा हूँ। खुदा की कसम ये बातें सुन के मैं कौन सा इखलाक दिखाऊँ उनको और कौन सी इखलाक की ताबीर मैं बताऊँ कि ये कौन से मुल्क में हम रहते हैं जहाँ पर मैं इखलाक की तमीज़ की तमीज़ बांधूंगा तो उनको शर्म आएगी। मतलब बेशर्मी सर चढ़ के बोलती है और इखलाक को ज़ुबान ही नहीं है कि वो इखलाक को हक की बात करने के लिए कौन सी तमीज़। पिछले पचहत्तर सालों से जितनी तमीज़ हमने दिखाई है, अवाम ने दिखाई है, आगे भी क्या फ़र्क पड़ेगा। अब उस चीज़ से मना करते लोग कि नहीं आप तमीज़ से बात करें। मैं किस मुंह से तमीज़ से बात करूँ जो पिछले अठारह महीने की जो पीडीएम की गेम थी उसमें 11 अरब रुपए जो आपके और मेरे खून से निकाला गया, वो जो टैक्स हम पे करते हैं, वो जो बिजली के आगे के आईएमएफ के जिस इनकी अयाशियों के लिए पैसे आते हैं, सो कॉल्ड हमारी आवाम के लिए जो पैसे आते हैं, उनमें अपने प्रोटोकॉल जो ये लोग रखते हैं, मैं अपनी स्पीड कैसे कम करूं, मैं अपने जज्बात कैसे कंट्रोल कर सकूं, मैं अपना गुस्सा कैसे ना दिखाऊं। 11 अरब रुपए इन्होंने सिर्फ मीडिया पे लगा दिए। मैं खुदा की कसम मैं अल्फाज को बहुत कंट्रोल करके बात करता हूँ। हमारे पीपल्स पार्टी ने जितने भी ये नवाज ग्रुप था या जितने भी सारे लोग थे पीडीएम के, जितने भी मौलाना के सारे ग्रुप थे, जितने भी सारे लोग थे, 11 अरब इन्होंने मीडिया पे ये तीर मारा कि हमने 18 महीने में ये तीर किया वो तीर किया, जिसमें हम किसी को नहीं पता कि कौन सा तीर मारा है, कौन से अवाम को रिलीफ मिली है। अवाम बेचारे की ये हालत इतनी ख़राब हो चुकी है कि ना वो आटा ख़रीद सकता है, ना वो बिजली के बिल दे सकता है, ना वो रोज़ के टैक्स के बर्दाश्त कर सकता है। वो किस बुनियाद पे तमीज़ से बात करूं भाई, मैं किस बुनियाद पे मैं आपको इखलाक का दर्ज दूं? कौन से मैं ऐसे इंसानों के मुल्क में रहता हूं जहां पर इनको शर्म आएगी, उनको आखिरत का डर नहीं है, मरना है एक दिन, मौत आनी है, कब्र में हिसाब देना है। कितने पैसे आप खर्च करोगे अपने आप पे, कितने पैसे अपनी अयाशी पे खर्च करोगे? 11 अरब आपने सिर्फ इस बात को दिए कि आपने मीडिया पे ये तारीफ़ें करनी है। खुदा के बंदे आप अच्छा काम करते, सॉरी एक मिनट, आप अच्छा काम करते, खुदा की कसम मैं आपको सपोर्ट करता अपनी पूरी पावर के साथ, अपने पूरी मीडिया टीम के साथ, अपने सारे फॉलोअर्स को बोलता कि इनकी तारीफ़ करें। थोड़ा सा भी कल मैंने army की जो तारीफ़ सुनी कि इन्होंने डॉलर माशाल्लाह बीस तीस रुपये नीचे आ गया चीनी आ गया और ये लोग स्मगलिंग माफिया पे कर रहे हैं। मैंने बड़ा चला के लोगों मुझे क्या बोलते हैं, कोई लिफाफा कहता है, कोई कहता है army के साइड लेते हो, आप कोई अच्छा काम करो, खुदा पाक की कसम से मैं आपको सपोर्ट करूँगा। दिन के वक्त आके आपकी अच्छी तारीफ़ें करूँगा, रात को इस गुस्से में तिलमिला करके मैं ये बात नहीं करूँगा कि 11 अरब रुपए आपने मीडिया की कंपेन पर लगाए और लोगों को बताया कि we have done this kind of achievements, we have done this, हमने ये तीर मारा है, वो तीर मारा है, अवाम को ये चूरन बेचना है और फिर उस फ्लायर्स में लगा रहे हैं। और फिर आपने एक एक अरब अपने हर एम एन ए को दिया है। जितने भी सारे वो लोग खड़े थे कि भाईजान आप हमारे साथ खड़े रहे, हम एक एक अरब आप रुपए आपको देंगे। और उस imran khan की गवर्नमेंट को ख़राब करने के लिए, उसको तहस नहस करने के, घर पे औरतों में घुसने के लोग पागल हो रहे, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं कि घरों में महफूज नहीं है, कोई भी आ जाता है, एक बंदे पे अगर केस रखा भी हो, झूठा भी सच्चा भी हो, तो उनकी औरतों को भी बाहर फेंक देते हो। औरतों की तमीज़ की वीडियो आपने उनके साथ जो बदतमीज़ी, जो खुदा ना खास्ता कल ये पावर में आ गया, आप लोगों के साथ क्या करेंगे? आप लोग नहीं समझते कि कल आना है, कर्मा है। कि अशफाक अहमद साहब की एक बात याद आती है कि धोखा की सबसे वफादारी की बात ये होती है, धोखा वापस जिसको भी आप देते हो वो वापस अपने मस्कन पे आता है, वापस आपके पास आ जाता है। अगर खुदा न खास्ता इन लोगों के पास ये पावर आ गई, जिस तरह से आपने अठारह महीने में ये किया है और आपने मुल्क को जो सत्यानाश किया है, 11 अरब रुपए आपने मीडिया की कंपेन पे हर जगह लगाए कि we have done this, हमने ये अचीवमेंट की है, हमने इस तरह से आवाम की बजाई है, हमने इस तरह से आवाम का खून निचोड़ा है, हमने इस तरह से खौफ खुदा नहीं, फिर सारे के सारे गायब हो जाते हो, सारे के सारे लंदन चले जाते हो और हमें गुजारना पड़ता है, बिजली के बिल हमें देने पड़ते हैं, गैस के बिल हमें परेशानी करनी पड़ती है, दो नंबर दवाइयाँ हमें खानी पड़ती है, और फिर आप कहते हो आप तमीज़ से बात करो। तमीज़ का मौका तो दो खुदा के बंदे। मैं ऐसे अल्फाज, मुझे तमीज़ के वो बेहतरीन अल्फाज आते हैं। आप मेरी आज से दो महीने पहले की वीडियोस देख लें, जब से मैंने ये खुराफात वीडियोस बनाना शुरू नहीं किए थे, आप देखें मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर था, मैं आपके मुल्क के अच्छे अच्छे ख़ित्तों को दिखाता था। मगर आज अब आवाम जब रोती है कि मैं अपने घर के बच्चे बेच रहा हूँ, मेरी बीवी और बच्चे हम लोग खुदकुशी कर ले, बहुत सारे अखबारात आप उठा के देख ले, ज़रा गूगल पर सर्च करें इस एक साल में लोगों ने क्या क्या किया है और उनका दिमाग वो कैसे कंट्रोल में रह सकते हैं। जब एक आपको पता है एक बंदे की कैफियत कैसी होती है, जब वो अपना बिल नहीं दे पा रहा हो कि यार बिल बिजली कट जाएगी, मैं अपने बच्चों को क्या मुंह दिखाऊंगा। उनको तो पता नहीं कि गवर्नमेंट हमारी किस तरह से बजा रही है, उनको तो पता है पापा किस तरह कमा के देंगे, बच्चों की फ़ीस वो किस, उस बाप को आपने कितना बेगैरत बना दिया बेचारा, जो अपने घर के बच्चों को क्या जवाब देगा कि मैं किस तरह आप लोग आपके खर्चे पूरा करूं, क्योंकि गवर्नमेंट के सैकड़ों किस्म के जो टैक्सेस आप दे रहे हैं, हर चीज़ में घुसा घुसा के बजा रहे हैं। चीनी का आप लोगों ने जो बोरान बना दिया कि यार आवाम को सहूलत मत देना, आवाम को सहूलत देखो क्या करेंगे, वो आवाज़ उठाएंगे, वो बात करेंगे फिर, क्योंकि अगर सहूलत दे दी तो। इसलिए किसी दिन उसकी यहाँ से काटना शुरू कर दो, किसी दिन उसकी नाक काटना शुरू कर दो और टैक्स लगा देना शुरू कर दो, और तो कुछ ना हुआ तो कुछ लोगों की आवाज़ें फिर भी अगर चुप ना हुई तो उनके घरों में जाके उनकी औरतों के साथ पता नहीं क्या क्या अल्फाज में बयान करूं यार।
ऐसा लग रहा है मकबूज़ा कश्मीर में रहते हैं कि अपनी आवाज़ उठाएंगे तो मेरे घर के बहनों को कुछ, बेटियों को कुछ नहीं किया जाएगा। कोई अजीब, अगर मेरा दुश्मन कोई गैरतमंद बंदा होता तब मुझे आवाज़ उठाने में डर नहीं लगता था। मैं बेगैरतों से वास्ता पड़ा है, हमारे इस मुल्क के हुक्मरान सब ऐसे बेगैरत दुश्मन हैं जिनको अपनी किसी चीज़ की तमीज़ तो है नहीं, आवाज़ उठाने पे नीचे गालियाँ देंगे। और एक एक अरब आपने अपने अलग अलग एम एन ए को दिए कि यार अभी अठारह महीने में हम तो जितनी बजानी है बजाएंगे, अठारह महीने के बाद एक अरब में आपने अवाम तो है ही, फिर वो अल्फाज जो मैं बोलता हूँ बेवकूफ़ चूतिया बन जाएगी, कुछ कुछ पैसे जेब में आ जाएंगे, फिर हम बोलेंगे जी ये भुट्टो नवाज़ आएगा, फलाना आएगा, वो आएगा। खुदा के बंदे दामन में आप लोग के सामने करूं कि क्या करूं, आप लोग को खौफ नहीं आता, मौत आनी है, अल्लाह को जवाब देना है। किस मुंह से, किस मुंह से सोचते हो कि मैं इस अवाम की किस किस तरह से, आप लोगों को मैं बोलता हूं कि आप इंटेलिजेंट तरीके से खाओ, कुछ भी करो, अवाम को इस नेच पे आके क्यों आपके घर के सामने आपके वीडियोस बना के आपको माँ बहन की गालियाँ अगर वो दे, जितने हमारे पास मुंह है, चलो हम सामने नहीं आके बोलते, अलग से हम लोग कितनी बातें करते हैं, किस तरीके से बात करते हैं। आप करप्शन की बात करते हो, करप्शन के रूट की बात करते हो, और माशाल्लाह हमारी army आके बोलती है कि हम अभी करप्शन के ख़िलाफ़ हम खड़े होते हैं। मैं उनकी वीडियोस बनाई, मैंने तारीफ़ की कि आप लोगों ने विद इन दो दिन आप लोगों ने डॉलर के रेट पंद्रह बीस रुपये नीचे कर दिए, शुगर माफिया को कंट्रोल करके वो तीस नीचे कर दिए। मैं सल्यूट करता हूँ इन बातों पर, मगर दर हकीकत ये पता नहीं कौन सा मंजन आगे बिकने वाला है, उसका कुछ नहीं पता, कौन सा ड्रामा आवाम को कूल करने के लिए, आवाम को जज्बात से खेलने के, फिर निचोड़ने के लिए। अब तो इतने बेगैरत दुश्मन से वास्ता पड़ा है कि मुझे घर के औरतों के लिए अब मैं क्या करूँगा, मेरे घर के औरतों को, या सपोज जिनके आप लोग इस तरह की हरकतें करते हो जो उनको मार नहीं सके, ख़ुदकुशियाँ नहीं की उन्होंने, जो बिलों से नहीं मरे, जो गैस की पावर से नहीं मरे, जो फीसों से नहीं मरे, जो अलग अलग सैकड़ों टैक्सेस से ना मरे, उनके घरों में आप लोग फिर किस तरह से जाते हो? मतलब आप आवाज़ भी नहीं उठाओ, आप आवाज़ सच भी नहीं बोलो, क्योंकि ख़बरदार आपके हम तो जो कीवर्ड वॉरियर्स है उसके ख़िलाफ़ भी हम एक्शन लेंगे। क्या एक्शन लोगे, बचा क्या है घर में खाने को नहीं है। मैं रोज़ लोग मुझे मैसेजेस जो आते हैं, अल्लाह की कसम वो जो हज़ार हज़ार रुपए के लिए मैसेज करते हैं कि वली भाई खुदा के लिए आप इन बातों से आप डोनेशन का काम शुरू कर दें, आ, हमें, अरे मैं लोगों को आप लोगों से भीख मांग के उनको भीख दूं, ज़िंदगी पूरी दुनिया इसी तरह चलेगी। उनके हालात देख के अगर उनके वीडियोस के मैं वॉइस ओवर सुनाऊं, उनके मैसेजेस सुनाऊं जो कप कपाते जज्बात उनके अगर मैं सुनूं कि वो रो रो के कहते हैं कि खुदा के लिए हमारे घर में राशन नहीं है, मेरे घर में ये नहीं है, पंद्रह हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये लोग मांग रहे हैं, वो गैरतमंद लोग, सफ़ेद पोश लोग जो रोडों पे भीख नहीं मांग सकते। किस मुल्क की किस बुनियाद को मैं अच्छा कहूँ, किस चीज़ को मैं बयान करूँ।
मैं हर जगह जाके सुनता हूँ, इतने पैसों की दिमाग ख़राब कर दिया लोगों ने। हर कोई ऐसे ज़ॉम्बीज़ की तरह मुंह ऐसे खड़े करके उनकी शक्लें बन गई है, क्योंकि किसी को आ, ये सारे बिल्स देने की टेंशन, ये सारे टैक्स, और आपने एक एक अरब रुपए अपने मैनेज को दिए कि यार आगे फिर जब गेम ऑन होगा, जब इलेक्शन होगा तो फिर हमारे पास पैसे होंगे लोगों को रिश्वत देने के लिए, उनके मुँह में ठूसने के लिए, फिर इक़्तिदार में आने के लिए। पिछले पचहत्तर साल से तो यही चल रहा है, और फिर किसी की कठपुतली बनने के लिए। और हम अवाम आवाज़ भी नहीं उठाएंगे, क्योंकि हमारी आवाज़ उठाने से हमें डर, अब ये बड़ा खौफ डाल दिए कि आप ये बात भी नहीं कर सकते, वीडियोस भी नहीं बना सकते, आपको किसी वक्त भी अनबेलेबल पे उठा लेंगे। कोई बोलेगा आप उस पर उठा ली जाओगे, किस army उठा लेगी, एम आई उठा देगी, आपको गवर्नमेंट की कोई पार्टी उठा लेगी, आप लोगों के बारे में ये बातें ना करो। अरे मैं उठा के क्या करोगे, वैसे में घर में लोग भूखे नंगे हैं, सबके घर में हालात ख़राब है, उठा के भी तो चलो आपको ही खिलाना पड़ेगा, मार दोगे इस ज़िंदगी से तो खुदा की कसम कोई मुझे ये जिस बेगैरतों की ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं इससे तो मर जाना ही बेहतर है। आप उठाओ, पेट भरो, आखिरत में अल्लाह को मुंह दिखाना, अपने बच्चों को मुंह दिखाना। कल वो जो इतनी आवाम आपको गालियाँ दे रही है, अपने बच्चे आपको आपस में किस मुंह से आपको डिफेंड करेंगे कि क्या हो रहा है आवाम में, क्या हो रहा है। अक्सर कहते हैं लोग कि यार आप सफ़ेद बात आ, सच सच ना बोला करो, कोई उठा देगा, कोई बातें कर लेगा। यार किस मुल्क के किस बुनियाद के किस हिस्से को मैं कहूँ कि किस जगह पे बहुत सारी ऐसी बातें जिसमें पॉइंट आउट उठा के तो मैं ट्रेटर बन जाऊंगा, मैं दहशतगर्द कहला जाऊंगा, मैं गद्दार कहला जाऊंगा, मैं फंडेड कहला जाऊंगा, मैं और बातें कर ही नहीं सकता। इसीलिए मैं घुमा फिरा के सब कुछ, और फिर सब आ, मेरे माशाल्लाह फॉलोअर्स भी अक्सर कहते हैं कि आप लिफाफा बन गया, आप फलाना बन गया, आप किसी से पैसे लेते हो। मेरे टर्म्स को तो वो समझते ही नहीं। आवाम बेचारी हालत उनकी क्या बिगाड़ के रख दी है। 11 अरब मीडिया पे खर्च करते, वो अगर इसी इंसान पे खर्च करते सब आपकी आवाज़ बन जाते, सब आपको दुआएं देते, लोग घर में खाना खाते हुए आपको दुआएं देते। अब तो ये लोग जब खाना खाते हैं, जब घर में उनके राशन नहीं होते, बच्चे बिलबिला रहे होते या आप बेच रहे होते, ये नौइयत पे आ गए। पचहत्तर साल में दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई। हमारे हमसायों के डॉलर के रेट, हमारी अपनी औकात, वो ये कहते हैं, अब अफगानिस्तान साहब ये कह रहा है कि Pakistan में मत जाओ, वहाँ इस काबिल अब नहीं है कि वहाँ जाया जाए, क्योंकि उनका आपका पाँच रुपये उसका एक रुपया बनता है, उनके पाँच सौ रुपये आपके पाँच हज़ार रुपये बनते हैं, ढाई हज़ार रुपये बनते हैं, मुझे नहीं पता हिसाब किताब। इतने बड़े बड़े फिगर में आप लोग चोरियां करते हो, उसको कैलकुलेट करते हुए भी दिमाग बक से उठ जाता है कि क्या करेंगे, क्या आवाज़ उठाएंगे, क्या इस मुल्क का फ्यूचर होगा, कौन सी उम्मीद मैं लोगों को दूं, कौन सी उम्मीद में मैं अच्छी बातें करूं।
खुद बेउम्मीद, खुद परेशान लोगों के हालत देखे, लोगों के ईमानदारी सब में से ख़त्म हो रही है। आम आवाम के बंदों में भी ईमानदारी ख़त्म हो रही है, क्योंकि आम हलाल के पैसों से वो घर का गुजारा नहीं कर पा रहे। वो वो अब चोरी को अपना हक समझते हैं। आम आवाम की बात कर रहा हूँ। इतना निचोड़ा गया, इतना निचोड़ा गया कि बस सिर्फ हर किसी को ये पड़ी है कि मेरे घर में राशन पूरा हो, मेरे घर में बच्चे भूखे न मरे। गैरतमंद लोगों को आपने बेगैरत बना के बेहिस बेज़मीर बना दिया है। खुदा का कुछ खौफ करो, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। थोड़ा सा आप लोग शऊर पैदा, शऊर तो आप कैसे पैदा करोगे? आप लोग में शऊर आपके ब्लड में नहीं है शायद। शऊर आपके, वो हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब कहते हैं बाहर मुल्क जा रहे तो क्या हुआ, और ये जो बिजली के बिल के इतने सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, ये इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिजली के बिल इतने नहीं है, चीनी का कोई इशू नहीं है। पता नहीं कौन सा ये बम बिठा दिया है हमारे मुंह पर सामने निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर, जिसको बात करने की मैं समझा तो यार कुछ intellectual word, you can speak a well language, you can speak a great accent, a proper commandment, उसको imran khan के बारे में लाया कि या बाकी पटवारियों से तो कुछ नहीं बनने वाला, ये कुछ अच्छा बोलने वाला आएगा, इंग्लिश में बात करेगा, हम समझेंगे यार ये भी आवाम का बंदा है, पहली बार आएगा अच्छे आवाम। मगर वो भी डीट ऐसा लग रहा है उसकी शक्ल देख के कि यार वो तो पिछले साठ साल से वो भी आ, इसी रजीम का हिस्सा था, इसी तरह उसकी शक्ल पर ऐसे मुतमईन है, तो क्या हुआ, तो क्या हुआ, लोग बाहर जा रहे हैं तो क्या हुआ। अरे अभी बॉर्डर खोल दो किसी भी इलाके का, किसी भी, हमें खुदा की कसम पता चल जाए किसी भी आवाम के किसी बंदे के दिल के अंदर की आवाज़ पूछो, कोई भी बॉर्डर खोल दे या कोई भी बाहर मुल्क हमें जाने दो, हमें पासपोर्ट बना के दो, खुदा की कसम ज़िंदगी में नाम नहीं लेंगे लोग। और आप रिलैक्स होके बोलते हो बंदा बच, मेरा बच्चा भूख से मर रहा होगा, मेरे बच्चे को करंट ने बिजली के बिल से मर रहा होगा, कोई खुदकुशी कर रहा होगा, मैं बोलूँगा so what, look, this is the class action and you know we are doing this kind of great work and you know this this is your politics, I will take against the actions of uh, फलाना फलाना। इस तरह की बातें करता हूँ मैं, जिब्रिश लग रहा होता है तुम्हारी बातें। और इतनी डिटाई से जब आप अपने आप को, अपने रजीम को, अपने एस्टेब्लिशमेंट को, हर किसी को आप कवर करते हैं, सल्यूट है आप लोगों के वो बातें करने के अंदाज को। जो अब अता तारड़ साहब जब आते हैं उस पर न्यूज़ पे आते हैं, उसकी बातें खुदा की कसम वो जिस बेगैरती से अपने आप की बातें और धड़ल्ले से बोलता है कि मैं क्या क्या करूँगा, आगे क्या हो रहा है, और उसकी शक्ल इतनी बड़ी दाढ़ी रख के, किस मुंह से इतनी बड़ी दाढ़ी रख के वो क्या बातें करता है। सल्यूट है वो, सल्यूट है सायरा बानो को जो उनकी चित्रोल करती रहती है। खुदा की कसम उस एक औरत की गैरत ये पार्लियामेंट के सेवेंटी परसेंट लोगों में नहीं है।
और ये इतने खड़े होके क्या बोल रहे कि यार आवाम को हम चूतिया बना रहे हैं, आवाम को हम बेगैरत बना रहे हैं, आवाम को ये बना रही है, कब क्या होगा। ये जिस दिन आप सबको दीवार से लगा दोगे, आपके हर कोने में आग लगी हुई है। आप गिलगित बल्तिस्तान को गूगल कर लो, आप बलूचिस्तान को गूगल कर लो, आप केपीके को गूगल कर लो, आप कराची को गूगल करो, अंदर अंदर बंदे ऐसे खड़े हैं किसी ऐसी आग के लिए कि यार कोई भी आवाज़ उठाएगा इस मुल्क के बारे में, किसी चीज़ के बारे में उसको सपोर्ट करना शुरू करेंगे। ऐसे बैठे हुए भूखे नंगे बेज़मीर, खुदा की कसम उनकी हालत ऐसी हो गई है कि वो कुछ अरसे बाद ये लोगों के घरों में घुस के डाके डालना शुरू कर देंगे। अल्लाह की जो हालत कर दी है, कोई एक कोना लोग मर रहे, लोग ख़राब हो रहे, क्या तवील वीडियो बनाऊँ, क्या बात करूँ, मगर अल्लाह बेड़ा गर्क करे तुम लोगों का यार। अल्लाह उस हर बेज़मीर बंदे का, उस हर बेगैरत बंदे का बेड़ा गर्क करे जिसको ये सोच नहीं कि मैं क्या कर रहा हूँ आवाम से, जो रात को बैठ के क्या मैनेजमेंट स्किल्स की बात करोगे कि how to fuck our these so called humans, we are not human at all. ये आप लोग बैठते कि tell me what to do with our country, tell me to do with with this people, ये बातें करके आप लोग फिर जाके बोलते हो यार हमने तो ये कर देना, हमने आज़ादी करनी है, हमने Pakistan को इस तरह इसका इस्तिकामत लेके आना है, और फिर भाग जाते हो लंदन, भाग जाते हो विद इन नैनो सेकंड सारे भाग के उधर चले जाते हो और वहाँ से आप लोग खड़े हो। ये शक्लें बनाई होती है, खुदा की कसम पता नहीं क्या होगा इस मुल्क का। अफसोस है, सद अफसोस है, ना उसको आखिरत की फ़िक्र है, ना उसको कब्र की फ़िक्र है, ना अल्लाह का मुंह पे नाम पता नहीं क्या क्या हो सकता है। मुसलमान तो कोई भी नहीं है, अरे मुसलमान तो छोड़ो, इंसान भी कोई नहीं है इस मुल्क में जो पावर में बैठे हो। मैं अच्छे लोगों की तारीफ़ करूंगा, कसम खुदा की अच्छा बंदा दिखा दो, कमेंट में बोल दो, मैं उसकी वो तारीफ़ करूंगा कि दुनिया याद रखेगी। मगर इर्द गिर्द के जब लोग मुझे मैसेजेस करते हैं पाँच छः हज़ार रुपये के लिए, वो रो रोते हैं, दस हज़ार के लिए रो रोते हैं, बिजली के बिल के रो रोते हैं कि हमें क्या हालत है, हमें भूख है, नंगे हैं। मैं मैं सिर्फ ये बातें कर सकता हूँ, मैं उसके लिए क्या आवाज़ उठाऊंगा? दस घरों को करूँगा, दो घरों को, पच्चीस करोड़ आवाम का मैं क्या करूँगा? मैं किस तरह उसको डिपेंड करूँ? हामी व नासिर अल्लाह गैब से, या अल्लाह गैब से कोई चमत्कार कर दे, गैब से कोई जादू कर दे, गैब से कोई ऐसा कर दे निज़ाम के कुछ अचानक हो जाए और मैं अपने बच्चों को बोल दूं कि शुक्र है यार कोई खुशखबरी आने वाली है इस मुल्क में, कुछ हालात बेहतर होने वाले हैं और अब फिर हम कोशिश करेंगे कुछ क्रिएटिव करने की, कुछ पॉजिटिव बोलने की। मैं अभी बददुआएं देने पे आ गया हूँ, मैं क्या बोलूँ? फिर कहता हूँ तो सबको ये बोलता हूँ सहाफ़ी नहीं हूँ, कोई नहीं हूँ, एक आम बंदा जिसके अपने जज्बात है, जो अपने इर्द गिर्द के लोगों को बातें करता है, सबकी तर्जुमानी करता है। मैं रोज़ चाय पे बैठता हूँ, कहीं रोड पे जाता हूँ, हर जगह जाता हूँ, लोगों की बातें सुनता हूँ, ऑब्जर्व करता हूँ, मीडिया में नज़र आता है, दिमाग ख़राब हो जाता है। मैं आवाम बहुत मायूस है। अल्लाह आप लोग का बेड़ा गर्क करे जो आवाम के साथ बुरा कर रहे हैं, अल्लाह आप लोग के निस्त नाबूद करे जो आप आवाम के बारे में सही नहीं सोचते हो। वस्सलाम।